हेलो फ्रेंड अगर आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो आपको कौन से ब्रोकर के साथ जाना चाहिए और कौन सा स्टॉप ब्रोकर सबसे सही रहेगा ये सवाल आपके मन में आएगा देखिए मैंने कई ब्रोकर के अकाउंट यूज करके देखे है तथा उसमें जो कुछ experience मैंने किया वो सब मैं आपके साथ share करने वाला हूँ किसी भी स्टॉप ब्रोकर के साथ अकाउंट खोलने का decision आपका अपना होगा सभी ब्रोकर की अपनी अपनी खूबिया है तथा कुछ कमिया है तो इन ही खूबियों तथा कमियों के आधार पर हम जानेंगे कि कौन सा स्टॉप ब्रोकर आपको चुनना चाहिए लेकिन उससे स्टॉप ब्रोकर्स अवेलेबल है जिनमें आप अपना डीमट अकाउंट ओपन कर सकते हैं देखिए ब्रोकर्स धून देंगे तो आपको बहुत सारे मिल जाएंगे लेकिंग अकाउंट खोलने के मामले में मैं आपको सलाह दूंगा कि आप बेस्ट सर्विस प्रोवाइड के साथ ही जाए इनमें जीरोधा ब्रोकिंग, एंजल ब्रोकिंग, अपसॉप्स ब्रोकिंग, एंड शेर खान ब्रोकिंग काफी अच्छे ट्रेडिंग अन्ड इन्वेस्टिंग प्लेट फॉर्म्स है ब्रोकर दो तरह के होते हैं एक होता डिसकाउंट ब्रोकर जिसमें अगर फुल सर्विस ब्रोकर यूज करना चाहते है तथा कम सर्विस चार्ज पे करना चाहते है तो आपके पास दोनों ब्रोकर में अकाउंट होना चाहिए ताकि आप डिसकाउंट ब्रोकर से स्टॉक बाई करके बाद में उसको फुल सर्विस ब्रोकर में ट्रांसफर कर सक तो चलिए कुछ चुनिन्दा ब्रोकर्स की अड्वांटेज और डिसद्वांटेज के बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले लेते हैं अप्स्टॉक्स को, अप्स्टॉक्स ब्रोकर फ्री एक्वर्टी डिलिवरी सेग्मंट प्रोवाइट करते हैं। इंट्रडे एन F&O में 20 रुपे पर ट्रेट चार्ज है। आप कमिशन फ्री डिरेक्ट मूच्वल फंद में इन्वेस्ट कर सकते हैं। ये एक्सिलेंट ओनलाइन ट्रेडिंग प्लाटफॉर्म, वेबसाइट और मोबाइल अप प्रोवाइट करते हैं। ब्राकेट औन कवर ओर्डर्स की फैसिलिटी देते हैं। माजन अगेंस्ट शेर भी प्रोवाइट करते हैं। प्रियोरिटी ब्रोकरज प्लान अवेलेबल है। लेकिन अप स्टॉक्स की अड्वांटेज के साथ साथ डिसाड्वांटेज भी देखनी है। ये एक पूरी तरह से ओनलाइन ब्रोकर है। No Personal Relationship Manager, No Research and Advisory Services, No GTT Orders, No NRI Trading Account, ये माजन फंद प्रोवाइड नहीं करते। Call or Trade Orders के लिए 20 रूपे चार्ज, Intraday Auto Square के लिए 20 रूपे चार्ज, ये कोई Monthly Unlimited Trading Plans नहीं देते। अब स्टॉक्स के बाद अब हम एंजल ब्रोकर के बारे में जान लेते हैं। ये एक फूल सर्विस ब्रोकर है। इसका सर्विस चार्जेज 20 रूपे पर ओर और है। Free Research और Advisory Service प्रोवाइट करते है। ये Website Mobile और Trading Terminal पर Free Trading Software प्रोवाइट करते है। सबसे ज्यादा Margin लगभग 10 गुना सिर्फ Angel Broking ही प्रोवाइट करता है। अगर आपका Capital कम है। तो आप Angel Broking से अच्छे खासे Margin Money का यूज़ करके कम पैसे में भी ट्रेडिंग कर सकते हैं। Fund Transfer के कोई Charges नहीं है। नए Traders को Training and Hand Holding Facility प्रोवाइट करते हैं। इसी के साथ इसमें आपने ये भी ध्यान रखना है कि Angel Broking में Extra Hidden Charge लगते हैं। Angel Broking 3-in-1 Account की Facility प्रोवाइट नहीं करता है। इसके बाद बात करते हैं जीरोधा Broker की। जीरोधा में आप अपना Account 200-300 जाती है उसके हिसाब से ये Fees बहुत जादा नहीं है। इसी के साथ इनका Trading Platform बहुत User Friendly है। Equity Delivery Free है, Future and Options में Charge 20 रूपे पर Trade है। GTT Order Facility ये जीरोधा का एक Special Feature है जिससे आप किसी भी Stock को एक Particular Price पर Buy या Sale करके छोड़ सकते हो जब भी Price उस रेंज में आएगा आपका Order Execute हो मैं खरीदना चाहता हूँ। मैं उन पर GTT Order लगा कर रखता हूँ सही रेंज में Price आते ही Stock Automatically Buy या Sale हो जाता है। अब जीरोधा के दूसरे पहलू पर भी नजर घुमा लेते हैं। जैसे, Limited Customization for Charts Workspace, No Two Satip Login Facility, Only One Account Base Currency Allowed, Annual Charges आदी इसकी कुछ कमिया है। Conclusion देखा जाए तो जीरोधा कमफीस में बहुत बढ़िया Online और Mobile Trading Platform प्रोवाइट करता है। इनके अलावा और भी बहुत सारे Trading Platforms है। जैसे, Share Khan, ICICI Securities, HDFC Securities, Motilal, Oswal, Adi ये सभी Full Service Brokers है। इन सभी Brokers की लिस्ट मैं description box में दे दूंगा वहां से आप देख सकते हैं। अगर आप जीरोधा में अपना अकाउंट खोलना चाहते हैं तो इसके लिए Complete Process का वीडियो उपर बटन में आपको मिल जाएगा तथा इन सभी में Free Account खोलने के लिए Link आपको description box में मिल जाएगा।